aquarium है आपके घर पे रख रहे हो तो एक बीमारी है उसका अपने सामना किया रहेगा, वो है white spot disease. तो उससे आपके aquarium fish की जान भी जा सकती है। दोस्तों आज के वीडियो में मैं पूरी तरह से बात करने वाला हूँ क्या है white spot disease. उसके बाद मैं बात करूँगा कि आपके aquarium fish को जब ये white spot है वो बीमारी हो जाती है तो उसके लक्षण क्या रहते हैं। उसके बाद मैं आपसे बात करूँगा कि अगर आपके aquarium fish को white spot disease हो गया है तो उसको ट्रीटमेंट कैसे दें। दोस्तों अगर आप कुछ सालों से aquarium है अपने घर पे रख रहे हो, इम्पैक्ट मैं अगर बोलता हूँ कुछ महीनों से अगर आप aquarium है आपके घर पे रख रहे हो तो एक बीमारी है उसका अपने सामना किया रहेगा, वो है white spot disease. दोस्तों white spot disease एक ऐसी बीमारी है, एक कॉमन बीमारी है, जब भी टेम्परेचर है वो डाउन हो जाता है हमारे सराउंडिंग का तो ऑटोमेटिकली इम्पैक्ट है आपके aquarium के वाटर के ऊपर आ जाता है और पानी ठंडा होने से आपके aquarium fish के ऊपर white spot आ जाता है। white spot disease एक बहुत ही कॉमन बीमारी है aquarium fish में और इसे आप आराम से कंट्रोल कर सकते हो। अगर आपके aquarium fish को हुआ है white spots की बीमारी और आपको पता ही नहीं चला आखिर तलक कि उसको क्या बीमारी हुई है, तो उससे आपके aquarium fish की जान भी जा सकती है। दोस्तों आज के वीडियो में मैं पूरी तरह से बात करने वाला हूँ क्या है white spot disease. उसके बाद मैं बात करूँगा कि आपके aquarium fish को जब ये white spot है वो बीमारी हो जाती है तो उसके लक्षण क्या रहते हैं। उसके बाद मैं आपसे बात करूँगा कि अगर आपके aquarium fish को white spot disease हो गया है तो उसको ट्रीटमेंट कैसे दें। तो दोस्तों वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे से इन्फॉर्मेशन है वो मिलने वाली है इस वीडियो में। दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। अगर आप Instagram पे हो तो मुझे आप फॉलो कर सकते हो, ये है मेरा आईडी prathmeshaquatics_official। अगर आप नए हो इस चैनल पे तो प्लीज़ इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो, नोटिफिकेशन का बेल आइकन आप प्रेस कर सकते हो, क्योंकि ऐसे मैं नए नए वीडियोस लाते रहता आपके लिए, वो भी हिंदी में। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। पहले हम लोग बात करेंगे what is the white spot disease. White spot disease की क्या है बीमारी। इथियोप्थीरियस मल्टीफिलिस प्रोटोजोन एक एक्सटर्नल पैरासाइट है, आपके aquarium fish के फिन्स के ऊपर, बॉडी के ऊपर, गिल्स के ऊपर पूरी तरह से आ जाता है। ये जो एक्सटर्नल पैरासाइट्स है आपके aquarium fish के ऊपर एक टाइनी जैसा आ जाता है, मतलब एक छोटे white spot में पूरी तरह से आपके aquarium fish के ऊपर दिखने को चालू हो जाता है। एक्सटर्नल पैरासाइट्स है प्रोटोजोनस नाम का। उसका क्या रहता है काम कि आपके aquarium fish के ऊपर जब भी आ जाता है और आप जब भी फीडिंग करते हैं आपके aquarium fish को, उस समय तक वो aquarium fish है वो खाना खाती रहती है। तो इससे आपको अंदाज़ा नहीं आता है कि उसके ऊपर white spot है, ये डिजीज़ हो गया है, उसके ऊपर एक्सटर्नल पैरासाइट्स है उसने हमला किया हुआ है। तो क्या होता है, जब भी आप फीड करते हो तो वो fish है खाती रहती है और ये जितने भी सारे जो प्रोटोजेनस एक्सटर्नल पैरासाइट्स है ये बढ़ने को चालू हो जाते हैं। आपके aquarium fish के ऊपर वैसे ही रहते हैं। उसके बाद आपके aquarium में जितने भी सारे जो चीज़ें रह गई, जैसे आपने प्लांट्स ऐड किए रह गए या फिर आपके पास रॉक्स रह गए, तो उसके ऊपर ये सारे जो पैरासाइट्स है ये आ जाते हैं। जैसे उनको होस्ट मिल गया, मतलब आपकी कोई भी aquarium fish मिले तो उसके ऊपर वो आ जाते हैं। ऐसी ऐसी कॉलोनी है आपके aquarium में बढ़ने को चालू कर देती है। तो आपने हमेशा देखा रहेगा कि जब भी एक fish को white spot हो जाता है उसके बाद वही white spot है आपके दूसरे fish को भी होने को चालू हो जाता है। तो ये जो white spot है, जो एक्सटर्नल पैरासाइट्स है, ये इस तरह ये फैलते जाता है पूरे aquarium में और हर एक fish को वो कैच करने का ट्राई करता है। और ये पैरासाइट्स एक बार आपके aquarium fish के ऊपर आ गया तो जब तक आपकी fish है वो मर नहीं जाती है तब तक ये पैरासाइट, एक्सटर्नल पैरासाइट है आपके aquarium fish के ऊपर रहता है। अभी हम लोग बात करते हैं अगर आपके aquarium fish को white spot है वो डिजीज़ हो जाता है तो उसको कैसे पहचाने। अगर आपकी aquarium fish है किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर रब कर रही है, फिर अगर आपके aquarium fish ने खाना छोड़ दिया है, अगर आपके aquarium fish है सुस्त पड़ी है, अगर आपके aquarium fish है रैपिडली सांस ले रहे है मतलब ब्रीदिंग कर रही है, अगर आपके aquarium fish है कहाँ पे कोना पकड़ के छुपी हुई है, तो इससे आप समझो कि आपके aquarium fish को white spot disease हो गया है। तो आप उसके बॉडी पे पूरी तरह से चेक करो कि उसके बॉडी पे कहाँ पे टाइनी वाइट कलर के स्पॉट है क्या, वो अगर आपने देखा तो समझो कंफर्म है आपके aquarium fish को white spot disease हो गया है। अभी हम लोग बात करते हैं ट्रीटमेंट के बारे में। देखो, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि white spot एक ऐसी बीमारी है aquarium fish में, उसको आप आराम से कंट्रोल कर सकते हो और उसको आप जड़ से आप ख़त्म कर सकते हो आपके aquarium में। तो दोस्तों, white spot disease की ट्रीटमेंट बहुत ही आसान रहती है। मैंने एक वीडियो में दिखाया भी है white spot disease को मैंने कैसे ख़त्म किया था, उस वीडियो का लिंक है मैंने कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप ज़रूर देखना। white spot disease को अगर आपको कंट्रोल में रखने का है तो पहली बात तो आपके aquarium का जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट पीरियड पे आपको रखना पड़ेगा, कांस्टेंटली आपको रखना पड़ेगा। मैं आपको रिकमेंड करता हूँ आप जो टेम्परेचर है वो 27 से 28 पे आप सेट करो।
इससे क्या रहेगा कि आपके aquarium fish को white spot है, aquarium वाटर का जो टेम्परेचर है वो जैसे भी आप हाई करने को चालू करोगे, बढ़ाओगे, तो उससे क्या होगा कि आपकी aquarium fish है उसके ऊपर जितने भी सारे जो एक्सटर्नल पैरासाइट्स है वो पूरी तरह से निकल जाएंगे और वाटर में वो पूरी तरह से नष्ट हो जाएंगे। इससे खतरा पूरी तरह से कम होगा कि दूसरे fish को जो white spot disease होने वाला है वो आपके कोई भी aquarium fish को ऐसे होगा नहीं। दूसरा आपको क्या करने का, आपके घर पे मैथिलीन ब्लू रहेगा, वो आपको उसका ट्रीटमेंट देने को स्टार्ट करने का है। हल्का सा ब्लू पानी होने तक आपको मैथिलीन ब्लू है ऐड करने का है। इससे क्या होगा, जितना भी सारा जो पैरासाइट इन्फेक्शन है उसको जल्द से जल्द ख़त्म करने की मैथिलीन ब्लू है कोशिश करेगा और आपकी aquarium है वो पूरी तरह से white spot disease free होती जाएगी। अभी आपको क्या करने का है, थर्ड स्टेज है, जैसे कि आज अपने है ट्रीटमेंट शुरू की, टाइल सेसेस पे अपने हीटर है वो सेट किया, बाद में मैथिलीन ब्लू के डोसेस है अपने दिए, तो आपको क्या करने का, आपको नेक्स्ट दिन या फिर उसके नेक्स्ट दिन मतलब तीसरे दिन, दूसरे और तीसरे दिन आपको ऑब्जर्व करने का है कि आपकी fish है एक्टिव हुई या फिर नहीं हुई है। जब भी white spot disease हुआ था तो उस टाइम जो उसका बिहेवियर था वैसे 101% नहीं रहेगा, वो पूरी तरह से अच्छे से स्विम करती रहेगी। उसको क्लोजली पूरी तरह से मॉनिटर करो। अगर आपकी aquarium fish है वो सही से स्विम कर रही है तो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपकी aquarium fish है वो रिकवर हो रही है। तीसरे दिन भी उसका जो बिहेवियर है वो सेम रहेगा या फिर उसमें हल्का सा फ़र्क आया रहेगा। तो आप एक काम करो, आप है वो तीसरे दिन है 30 से 40% है वाटर चेंज करो और उसके बाद है फिर से आप है वो फ्रेश वाटर डालो और सेम ट्रीटमेंट है आप अगेन आप रिपीट करो। सेम ट्रीटमेंट आप यूज़ करोगे आपके aquarium fish के लिए white spot disease के ऊपर, तो मैं आपको बता दूं 101% आपकी fish पूरी तरह से रिकवर हुई रहेगी। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो था आपके लिए मैंने बनाया, आपको इस वीडियो में मैंने अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन है white spot disease के ऊपर मैंने दिया है। तो I hope कि आपको ये वीडियो है वो अच्छा लगा रहेगा, हेल्पफुल लगा रहेगा। तो दोस्तों अभी इस वीडियो को यहाँ पे मैं एंड करने को जा रहा हूँ। मिलते कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग और अच्छे खासे टॉपिक है, तब तक दोस्तों take care everyone and bye.